हाय गाइस, मेरा नाम है sahil khanna और आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले News है मुकेश अंबानी जी की, जो कि Reliance के चेयरपर्सन है। तो उनको डेथ थ्रेट दी गई है एक ईमेल के अंदर, जहां पर 200 करोड़ रुपए उनसे मांगा गया है। इससे पहले भी अगर हम बात करके चले, 20 करोड़ रुपए की डिमांड का एक और मेल आया था जिसका कोई रिप्लाई नहीं किया गया था। अब फिर से ये देखने को मिल रहा है। तो आजकल हम देख रहे हैं जो बड़े लोग हैं उनको डेथ थ्रेट्स आते हैं, बहुत सारे आते हैं। फिर उसके बाद में जैसे मुकेश अंबानी जी है, उनके पास तो भाई जेड प्लस सिक्योरिटी है, उनको तो कोई टेंशन ही नहीं है। तो वो फिर सारे नेटवर्क लगाते हैं, उसके बाद बंदा पकड़ा जाता है। बाकी Reliance का जो Jio है वहाँ पर पता लग गया है कि वो अपने टैरिफ नहीं बढ़ाने वाला। इसका मतलब ये है जो एयरटेल प्राइस कर रहा है, जो 5G आने के बाद में धीरे धीरे रेट बढ़ाया जा रहा है, Jio ये नहीं करेगा। उनका जो टारगेट है वो ये है कि हमको अफोर्डेबल सेगमेंट के अंदर ही रहना है ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ऑन बोर्ड कर पाए। उसके बाद में ऑन बोर्ड होने के बाद में जिन लोगों को हायर डेटा पैक्स के ऊपर जाना होगा वहाँ से वो अपना आरपू बढ़ाएंगे, मतलब वहाँ से हम एक यूज़र से अपना पैसा बढ़ाएंगे। तो अच्छी स्ट्रैटेजी है अगर देखा जाए तो। बाकी फिर भी अगर बेसिक प्लान्स की बात करके चले, बहुत महंगे हुए हैं आज। जैसे मेरे जैसे लोग जिनको तीन तीन सिमें रखते हैं उनको तो तीनों को रिचार्ज कराने पड़ रहे हैं ना, और आपके घर पे भी वाईफाई है, आपके ऑफिस में भी वाईफाई है, और अगर आप कभी कहीं पे नेटवर्क पे बात करते हो तो वहाँ पे नेटवर्क का इशू बहुत आता है। अब अगर हम PhonePe की बात करके चले तो वो Amazon, Flipkart और Jio Mart से कम्पीट करने के लिए उतरने वाला है, जो कि हाइपर लोकल कॉमर्स है, जहाँ पर अलग अलग टाइप के प्रोडक्ट मिलने वाले हैं। इनका ये कहना है कि वहाँ पर 1.2 मिलियन से ज़्यादा रजिस्टर्ड यूजर्स आ चुके हैं, 75,000 से ज़्यादा स्टोर रजिस्टर हो चुके हैं और 6 लाख से ज़्यादा ऑर्डर भी प्लेस हो चुके हैं जब से ये लॉन्च हुआ है। तो देखा जाए तो ये अच्छी चीज़ है अगर ये डेटा सब कुछ आ, सही डायरेक्शन में जा रहा है, क्योंकि ये नंबर्स है ना, ये सब कुछ सच्चाई नहीं बताते ना। 75,000 स्टोर्स और 6 लाख ऑर्डर्स ही, तो ये बात सही नहीं है, मतलब मैथ सही नहीं बन रही है अगर देखा जाए तो। सिंस इट्स लॉन्च जो कि टाइम हो चुका है, तो ऑर्डर बहुत ज़्यादा नहीं आ रहे। सारा है अडॉप्शन का खेल, कितना ज़्यादा लोग इसको अडॉप्ट करते हैं, गेम वहाँ से बनेगी। बहुत सारे लोगों ने Amazon PhonePe डाल रखा है, वो ऑर्डर करते रहते हैं, अडॉप्शन है। तो पिन कोड क्या वो अडॉप्शन ला पाएगा या फिर नहीं ला पाएगा, वो है इंपॉर्टेंट चीज़। बाकी अगर हम Google की बात करके चले तो उन्होंने 26 बिलियन डॉलर डिफॉल्ट सर्च इंजन होने के लिए पे किए हैं 2021 के अंदर, और ये नंबर देखा जाए तो बहुत बहुत बड़ा है। और डिफ़ॉल्ट का मतलब क्या है कि अगर आप आईफोन लेते हो या फिर कोई भी फ़ोन लेते हो, उसके अंदर आपका जो बेसिक सर्च होगा वो सीधा Google पे ही खुलेगा। और बाकी मुझे लगता है Google एक बेटर सर्च इंजन था, अभी भी है, पर पहले तो एकदम कोई कम्पीट ही नहीं कर सकता था, तो इसलिए वो सब कुछ आ रहा था। तो अभी माइक्रोसॉफ्ट ने ही शोर मचाया है। माइक्रोसॉफ्ट ने कहा भाई हमको बिंग इसलिए भी नहीं बढ़ने दे रहे क्योंकि एंटी कॉम्पिटिटिव स्ट्रैटेजीज लगा रहे हैं। पर अगर हम Google की बात करके चले तो उन्होंने कहा है कि भाई ये हमारे लिए नेसेसरी था। अगर हम समझने की कोशिश करें 2021 के अंदर इन्होंने 26.3 बिलियन डॉलर दिया, जिसमें से इनका टोटल एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू 146.4 बिलियन डॉलर का था, उसमें से इतना पैसा उन्होंने दे दिया। अब इनका ये कहना है कि भाई this is a part of a business, हम एक रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल के ऊपर ऑपरेट कर रहे हैं और ठीक है, सही चीज़ है। बाकी मुझे लगता है बहुत ज़्यादा ना ये जो आजकल रेगुलेशंस आ गए हैं ना, बिजनेस करने ही नहीं दे रहे कि भाई ऐसे नहीं करना, एंटी कंपटीशन हो गया, आप ये कर रहे हो वो कर रहे हो, गलत चीज़। बाकी अगर हम Apple इंडिया की बात करके चले तो उनका रेवेन्यू पचास हज़ार करोड़ से ऊपर चला गया है। जो नेट प्रॉफिट है वो भी 76% बढ़ता हुआ दिखाई दिया है फाइनेंशियल ईयर 23 के अंदर। जो सेल्स है वो 48% बढ़ती हुई दिखाई दी है और अभी के टाइम पे Apple जो इंडिया के अंदर प्रोडक्शन कर रहा है वो 5 से 7% तक कर रहा है और इनका टारगेट है कि भाई इसको 25% तक लेके जाना है। तो मतलब वहाँ पे बहुत ज़्यादा रेवेन्यू ही कमा पाए, अगर आप समझने की कोशिश करो तो। ये चीज़ बहुत अच्छी डायरेक्शन में पहली चीज़। और दूसरी साइड पे अगर हम बात करके चले तो भाई आज रात को इवेंट होगा, मतलब रात तो नहीं, अगले दिन सुबह हो चुकी होगी तब तक, बहुत लेट इवेंट होने वाला है इस बार Apple का। मैं तो सुबह उठ के देखूंगा, मैं तो सो चुका हूँ, सुबह देखूंगा हुआ क्या। बाकी चांसेस ये है कि वो एम थ्री आई मैक निकालेंगे और शायद लैपटॉप निकालेंगे। होपफुली पूरा लाइनअप निकाल दे तो मज़ा ही आ जाए। अगली खबर बी पी सी एल की है, तो उन्होंने नेट प्रॉफिट 8244 करोड़ का किया है, जो कि पहले अगर बात करके चले 338 करोड़ का था। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं second quarter of financial year 23-24 के अंदर। अगर इनके हाफ ईयरली प्रॉफिट की बात करके चले तो वो भी 19,000 करोड़ से ज़्यादा का दिखाई दे रहा है और ये नंबर्स बहुत अच्छे दिखाई दे रहे हैं भारत पेट्रोलियम के लिए। अगर हम Pine Labs की बात करके चले तो उनका जो रेवेन्यू है वो 1280 करोड़ रहा और जो उनका लॉस है वो 2.5x बढ़ता हुआ दिखाई दिया। यहाँ पे अगर आप देखोगे पहले उन्होंने 22.6 करोड़ का लॉस किया था जो कि 56 करोड़ तक पहुंच गया। अगर हम Pine Labs की बात करके चले तो वो एक तो कैशबैक से पैसा कमाता है, सब्सक्रिप्शन बेस्ड सर्विसेज से कमाता है, जो ये डिवाइस देता है। आपने कई बार देखा होगा, आप कहीं पे पे करने के लिए जाते हो, ये मशीन लगी होती है ना, कार्ड स्वाइप करने वाली, टैप एंड पे करने वाली, तो ये जो मशीन है इसका one time installation hardware cost भी वो लेते हैं और साथ में को ब्रांडिंग फीस भी होती है। को ब्रांडिंग का मतलब क्या हुआ, आप Pine Labs की मशीन यूज़ कर रहे हो, उसके अंदर किसी और कंपनी की एक्स वाई जेड की ऐड आ रही है, तो वहाँ से भी ब्रांडिंग हो रही है, वहाँ से भी पैसा कमाया जा रहा है। अगर मैं HealthifyMe की बात करके चलूँ तो उनका जो रेवेन्यू है 1.2x बढ़ता हुआ दिखाई दिया है और जो उनके लॉसेज है वो 142 करोड़ रुपीस पे है फाइनेंशियल ईयर 23 के अंदर। अगर देखा जाए इनके जो लॉसेज है वो 9% घटते हुए दिखाई दिए, रेवेन्यू बढ़ता हुआ दिखाई दिया, पर बाकी फ्लैट ही दिखाई दे रहा है पूरा पूरा बिजनेस अगर देखा जाए तो। और मुझे लगता है HealthifyMe अच्छा काम कर रहा था, थोड़ा अहेड भी था एआई के अंदर अगर देखा जाए तो। बाकी जो हेल्थीफाई का मी का जो एआई वाला टूल है ना, वो आप चैट जीपीटी पे भी कर सकते हो, मैंने एआई वाले चैनल के ऊपर बता रखा है वो। बाकी जो हमारा ए I dot लपास वाला टूल है उसके अंदर भी आप ये कर सकते हो, फ्री ऑफ कॉस्ट है। HealthifyMe ने 30 million dollar pre series D round के अंदर रेस किया था जून के अंदर, और जो इनका ए आर आर है वो 50 मिलियन डॉलर से ऊपर है। बाकी क्या आपने HealthifyMe यूज़ किया है और क्या आपको उनसे इम्पैक्ट पड़ा है या फिर नहीं पड़ा है, नीचे कमेंट में जरूर बताएं।
अगली खबर जेड वर्क्स की है, तो उनका जो रेवेन्यू है वो 130% बढ़ता हुआ दिखाई दिया है और जो उनके लॉसेज है वो 82% से बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं। अगर हम बात करके चले, लॉसेज पहुंच गए हैं 108 करोड़ से ऊपर, जो कि पहले हुआ करते थे 59.76 करोड़। पर जो इनका रेवेन्यू है ना, वो रेवेन्यू है 11,448 करोड़। ये कंपनी कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग करती है, बाकी मुझे नहीं पता इस कंपनी के बारे में, मैंने तो भाई पहली बार देखा, मैंने तो यूज़ भी नहीं किया। अगर आपने यूज़ किया है तो नीचे कमेंट में बताना आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा और कैसी है ये कंपनी। अगली खबर Cars24 की है, तो जो उनका रेवेन्यू है वो ऑलमोस्ट फ्लैट रहा और जो उनके लॉसेज है वो 57% घटते हुए दिखाई दिए हैं। अगर हम बात करके चले, जो रेवेन्यू है वो 7.8% बढ़ा है, 5500 करोड़ के आसपास फाइनेंशियल ईयर 23 की बात करके चले। और अगर हम लॉसेस की बात करके चले तो लॉसेस 468 करोड़ पे पहुंचे फाइनेंशियल ईयर 23। तो ये जो नंबर है ये थोड़ा पॉजिटिव डायरेक्शन में दिखाई दे रहा है कि भाई रेवेन्यू नहीं बढ़ाएंगे, अब हम प्रॉफिटेबिलिटी की तरफ जाएंगे, मार्जिन्स को इंप्रूव करने के पीछे जाएंगे। अगली खबर कोलकाता से है, जो उनके रेस्टोरेंट है ना, उन्होंने 1100 करोड़ रुपीस कमाए दुर्गा पूजा के अंदर, और कुछ कुछ ऐसे रेस्टोरेंट भी थे जो प्री कोविड वाले रेवेन्यू से ऊपर चले गए। तो ये अच्छी चीज़ है। और यहाँ से एक स्टैट पता लग रहा है मेरे को, क्योंकि नहीं पता था इसलिए मैंने News को इंक्लूड किया कि भाई दुर्गा पूजा के अंदर अच्छा रेवेन्यू बनता है अगर अच्छे ऑफर्स निकाले जा सके तो। अगली खबर लेंसकार्ट की है, तो उन्होंने AI based computer vision startup Tango Eye को खरीद लिया है। अभी रिसेंटली ही कंपनी ने 500 मिलियन डॉलर मार्च के अंदर ही रेस किए थे, उसके बाद में 100 मिलियन डॉलर का राउंड किया था जून के महीने के अंदर। अगली खबर इंडिया की हायरिंग की है, तो इंडिया की हायरिंग थोड़ी नेगेटिव डायरेक्शन में जाती हुई दिखाई दे रही है। IT sector की अगर हम बात करके चले, पहली बार 25 सालों के अंदर IT sector shrink होता हुआ दिखाई दिया है। हायरिंग के अंदर अगर हम बात करके चले तो 10 IT जो टॉप कंपनीज है उसमें से 9 कंपनियों ने कम लोग हायर किए हैं, मतलब निकाले ज़्यादा है, हायरिंग कम करी है। सिर्फ एल एंड टी ही है जिन्होंने अपना हेड काउंट इंक्रीज किया है क्वार्टर के अंदर, और ये नंबर थोड़ा सा खतरनाक है। अगर हम skilled workers की बात करके चले जो कि 5G के ऊपर फोकस रहने वाले हैं, तो 2025 तक 22 मिलियन लोगों की जरूरत पड़ने वाली है। और इसी रिपोर्ट के हिसाब से ना 1.3 मिलियन वर्कर्स हमारे पास में एक्स्ट्रा हो गए 2030 तक, और ये हम लौते होने वाले हैं जिनके पास में सरप्लस होने वाला है। बाकी अगर देखा जाए जो लोग ग्रेजुएट है ना, उनको नौकरियां नहीं मिलती है क्योंकि स्किल का बहुत बड़ा गैप है। अगर देखा जाए 40% जो कंप्यूटर IT के ग्रेजुएट है या फिर मैथमेटिशियंस है, उनको नौकरियां नहीं मिलती है क्योंकि जो पढ़ाया जा रहा है और जो प्रैक्टिकल एक्सपोजर है वो बिल्कुल अलग है। बिल्कुल अगर हम इंडिया के अंदर वुमेन वर्कफोर्स पार्टिसिपेशन की बात करके चले तो वो 37% बढ़ती हुई दिखाई दी है। और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं 2022-23 के अंदर, अगर 2017-18 की बात करके चले उस टाइम पे 23% हुआ करती थी।
अगर अनएम्प्लॉयमेंट रेट की बात करके चले तो 2022-23 के अंदर वो 3.7 परसेंट पर पहुंचा, जो कि 17-18 के अंदर 6 परसेंट के ऊपर था। बाकी अगर आप Google मैप यूज़ करते हैं तो उसके अंदर आप भारत टाइप करो तो भाई भारत इंडिया का फ्लैग दिखा रहा है आपको। ठीक है यार, अच्छी चीज़ है, Google भी इस बात को समझ रहा है। अब थोड़ी बुरी खबरों के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़, जो खरीफ की क्रॉप का आउटपुट है वो घटता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि अनइवन मानसून आया है। रिपोर्ट्स की मान के चले तो ऑलमोस्ट 3.79% हमको ड्रॉप दिखाई दे सकता है। खरीफ का मतलब हो गया मूंग, उड़द, सोयाबीन और शुगर केन। शुगर केन मतलब चीनी, शुगर केन से बनती है चीनी, तो मतलब चीनी के साथ में भी फर्क पड़ सकता है। ऑल दो चार परसेंट बहुत बड़ा नहीं दिखाई दे रहा है आपको, पर चार परसेंट एक नंबर बड़ा होता है, मतलब महंगाई बढ़ सकती है, इसका मतलब ये है। अब अगर मैं फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स की बात करके चलूँ तो उन्होंने डोमेस्टिक मार्केट से पिछले दो महीने में पैंतीस हज़ार करोड़ रुपया निकाला है। पैंतीस हज़ार करोड़ के शेयर्स बेचे गए हैं। अगर हम अक्टूबर की बात करके चले अभी तक तो twenty thousand three hundred fifty six crore rupees खाली अक्टूबर महीने के अंदर निकाले गए हैं। पर दूसरी साइड पे अगर हम डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की बात करके चले तो उन्होंने इन्वेस्ट किया है हमारी मार्केट के अंदर, जहां पर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स निकाल रहे हैं, उनका ट्रस्ट जा रहा है, डॉलर के जो प्राइजेज है वो बढ़ रहे हैं, करेंसी हमारी टूटती हुई दिखाई दे रही है। तो दूसरी साइड पे जो डोमेस्टिक वाले हैं वो मार्केट को बचा के बैठे। ऐसा क्यों हो रहा है? क्या इलेक्शंस आने वाले हैं इसका रीजन है या फिर नहीं है? नीचे कमेंट के अंदर बताओ। ग्लोबल हेड और जेफरीज की बात करके चले तो उन्होंने बोला है कि मार्केट 25% तक करेक्ट हो सकती है, मतलब 25% तक घट सकती है अगर 2024 के अंदर BJP नहीं आती है। तो उनके हिसाब से तो भाई ये बहुत बड़ा फैक्टर है, BJP को जिताओ वरना मार्केट क्रैश कराओ, ये भी सही कैंपेन बना दिया। अब उन्होंने ऐसा क्यों बोला है? उन्होंने बोला है 2002 से 2009 के बीच में भी ऐसी ही ग्रोथ साइकिल एक्सपीरियंस करी गई थी, जहाँ पर हाउसिंग बूम दिखाई दिया था, प्राइवेट कैपिटल एक्सपेंडिचर्स बढ़ते हुए दिखाई दिए थे और उसके बाद में सबको पता है क्या होता हुआ दिखाई दिया था। तो उनको ऐसा लगता है कि सेम चीज़ अभी भी हो सकती है। बाकी ये लोग हैं हमारे सपोर्टर्स जिनकी वजह से हम आप तक डेली Businessnews ला पाते हैं। Thank you for supporting us. तो हम तीन पेज तक पहुंच गए हैं, नीचे ज्वाइन का बटन है, आप दबा सकते हैं और आप भी हमको सपोर्ट कर सकते हैं। बाकी अगर मार्केट की बात करके चले तो मार्केट फ्लैट दिखाई दी है, थोड़ी सी बढ़ती हुई दिखाई दी है अगर हम इंडेक्स निफ्टी की फिफ्टी की बात करके चले, पर ओवरऑल मार्केट फ्लैट दिखाई दी है। इस हफ्ते पता क्या देखा जाएगा, एक तो चाइना का जो मैन्युफैक्चरिंग डेटा है जो कल आने वाला है, यूएस का जो जॉब डेटा है जो फ्राइडे को आने वाला है, उसकी वजह से देखा जाएगा कि भाई कितना इम्पैक्ट पड़ेगा। और साथ में अगर मैं बैंक ऑफ इंग्लैंड की बात करके चलूँ तो उनकी पॉलिसी मीटिंग होने वाली है, यूएस फेडरल रिजर्व की पॉलिसी डिसीजन होने वाला है, ये वेंसडे को होगा, वो थर्सडे को होगा, तो पूरा हफ्ता अगर देखा जाए तो ऐसे ही रहने वाला है। कल बैंक ऑफ जापान कुछ बात करेगा पॉलिसी के ऊपर, तो ये ग्लोबल इम्पैक्ट कैसा रहेगा उसका कहीं ना कहीं इंडियन मार्केट्स पे फर्क पड़ेगा। बाकी अगर हम इंडियन मार्केट्स की बात करके चले तो भाई बहुत वॉलेटिलिटी रही थी आज के टाइम पे।
नेगेटिव फैक्टर्स अभी भी बरकरार हैं, जो इसराइल हमास वॉर चल रही है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स पैसा निकाल के लेके जा रहे हैं, इन्फ्लेशन रेट बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, यूएस बॉन्ड यील्ड बढ़ती हुई दिखाई दे रही है, तो कहीं ना कहीं इसका इम्पैक्ट मार्केट पे दिखाई देगा। बाकी ओवरऑल देखा जाए तो मार्केट बढ़ती हुई दिखाई दी है, जो मिड कैप और स्मॉल कैप था वो नीचे दिखाई दिया है, पर ओवरऑल देखो तो थोड़ा फ्लैटिश ही थी मार्केट। बाकी इसी के साथ आज की News खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आपको मजा आएगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट बताना वीडियो कैसी लगी। बाय, गुड नाइट, शब खुदा हाफिज़, गुड मॉर्निंग आफ्टरनून, जब भी आप वीडियो देख रहे हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।